नमस्तार स्ट्वी नीउस में पर फिर से अपना स्वागत है आई निजटात्यां की नमट दिख्षिका में छात्रा के आँख में मारा डंडा आँख में लगी कमभीर चोगता उत्तर प्रदेश सरकार जहां एक तरफ बच्चों के लिए तरह तरह की योजनाय चला रही है और साथ ही हर ब्लॉक इस तरह पर इसकूल चलो अभ्यान चला रही है तो वहीं दूसरी और उत्तर प्रदेश के साजांपूर में एक बिस दहला देने वाली घटना सामने आईए है साजांपूर के कोथवाली ब्लॉक छेत्र ददरॉल के अंतरगत ग्राम मोजम पूर में कक्षा पांच में पढ़ने वाली चात्र को अध्यापिका ने डंडे से मार दिया जिससे उसकी आंख में गंभीर चोटे आ गई जिसको लेकर परीजनों ने स्कूल के खिलाफ हंगामा सुरू कर दिया जिसकी सूचना पर पूंची पुलिस ने दोनों पक्षों को बुला कर चौकी ले आई जहां चात्र के पिता ने अध्यापिका के खिलाफ तहरीर दे कर कारवाही की मांग की चौक को तवाली चौक इलाके ग्राम मौजम पूर निवासी लाला राम की पुत्री संध्या प्रात्मी विद्याले मौजम पूर में कक्षा पांच की छात्रा है गुरुआर को दोपर वा विद्याले में खेल रही थी तभी स्कूल में तैनात अध्यापिका निशा रस्तोगी ने उसे डंडा मार दिया जिसे उसकी आंथ में गंभीर चोटे आ गई इसकी जानकारी जब परिजनों को मिली तो वो विद्याले पहुँच गए और हंगामा होने लगा सूजना पर अजी गंज पुलिस मौके पर पहुँच गई और दोनों पक्षों को चौकी में लियाए जहां पुलिता पक्ष ने अधियापिका के खिलाब तहरीर दी हाला की बाद में दोनों पक्षों के भी समझाता की बात बताई गई तो वही चौकी प्रभारी प्रदीप सहरावत ने बताया कि फिलित पक्ष यदी कारवाही को तयार होता है तो अभियुक्त पंजिक्रित करा कर कारवाही की जाई अधिया तो तुमारी बच्ची के साथ में क्यों तुमारी बच्ची को टीचर ने मारा इसलिए अधिया उन्हें कुछ वाला वाल दिखती रहती है जादा पड़ाई लिखाई होते नहीं विडिया तो वह मतलब टीचर जो है क्या बच्चों से फट्टी बिच्वाना चाह पड़ाई कर दो टीचर नमारी इसकी को शिकायद वगरा तुमने कड़ी इस की कई करी ला कुछ होई है करवाई भाई हूं ऐसे खबरों के लिए हमसे जुड़े रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेर करना ना भूले